नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study पर। साथियों, आज है 8 जुलाई 2024 और आज SSC CHSL के टीयर वन का पेपर था, जिसके सभी शिफ्ट के पेपर हो चुके हैं। आज के इस वीडियो में आज पूछे गए क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। आज के इस वीडियो में आज के पहले, दूसरे और तीसरे शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर को देखेंगे। चौथे शिफ्ट की बात करें तो इसके लिए एक अलग से आपको क्लास मिल जाएगा, उसको जरूर देख लेना। तो चलिए फिर देखते हैं आज के पूछे गए क्वेश्चन आंसर। शुरुआत करते हैं आज के थर्ड शिफ्ट से, ठीक है। आज के तीसरे शिफ्ट से शुरुआत करते हैं। जैसे कि आज के थर्ड शिफ्ट में आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा था 2011 के जनगणना के अनुसार, ठीक है, भारत का बाल लिंग अनुपात कितना है। तो देखिए, सबसे पहले ये जान लीजिए कि बाल लिंग अनुपात होता क्या है। तो भाई जीरो से छः वर्ष के जो बच्चे होते हैं, ठीक है, उन्हीं के उन्हीं को बाल लिंग अनुपात में मापा जाता है। तो बात करें 2011 के जनगणना के अनुसार भारत का बाल लिंग अनुपात कितना है, तो 919। यही 2001 के जनगणना के अनुसार अगर आपसे पूछे तो बाल लिंग अनुपात 927 था, याद रखना। आगे देखिए, एक क्वेश्चन था, हॉकी में सबसे पहले किस महिला को अर्जुन पुरस्कार मिला था। तो देखिए, हॉकी में सबसे पहले किस वर्ष आ, किस महिला को अर्जुन पुरस्कार मिला था, तो करेक्ट होता स्टेफी डिसूजा को, ठीक है। इनको साथियों 1961 में ही जो है ना, याद रखना, हॉकी के लिए अर्जुन पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पर एक चीज़ याद रखना कि ये स्टेफी डिसूजा साथियों, ये अर्जुन पुरस्कार जीतने वाली हॉकी में पहली महिला थी। और एक चीज़ यहाँ आपको याद रखना है कि ये जो अर्जुन पुरस्कार है इसकी शुरुआत भी 1961 में ही हुई थी, ठीक है। चलिए आगे देखिए, एक क्वेश्चन था, कच्छ उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है। अब देखिए, कच्छ जो है ना साथियों, ये गुजरात राज्य का एक जिला है, है ना, तो गुजरात में ही जो है ना ये मनाया मनाया जाता है, याद रखना, गुजरात में ही मनाया जाता है। इसको रण उत्सव के नाम से भी जानते हैं, ये भी आपको याद रखना है। आगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा था कि दक्षिण भारत के प्रसिद्ध संगीत को क्या कहा जाता है। अब देखिए, दक्षिण भारत में जो सबसे ज़्यादा फेमस संगीत है वह है कर्नाटक संगीत। इसकी शुरुआत साथियों संत पुरंदर दास ने की थी, याद रखना। तो देखिए, यहाँ आपका करेक्ट आंसर कर्नाटक संगीत हो जाता। आगे देखिए, एक क्वेश्चन ये था कि 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य का जनसंख्या 10 लाख से कम है। तो मैं भी आपको ऑप्शन में जो है ना साथियों सिक्किम दिया होगा, क्योंकि सिक्किम की जो जनसंख्या है वो साथियों 7 लाख से कम है, 6 लाख कुछ है, 7 लाख से भी कम है। तो 10 लाख से कम जनसंख्या वाला राज्य जो है वो आपका सिक्किम है, जो कि भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला भी राज्य है। और दूसरे नंबर पर आता है मिजोरम। मिजोरम की टोटल जनसंख्या अगर देखें तो करीब 11 लाख है। और उसके बाद तीसरे नंबर पर आता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो भाई 10 लाख से कम तो सिक्किम का ही है, तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका सिक्किम हो जाता।
देखिए आप लोग सभी साथी वीडियो को लाइक जरूर करते चलना साथियों। एक क्वेश्चन आपसे पूछा था, चिन्हट के युद्ध में ब्रिटिश लीडर कौन थे? अब ये जो चिन्हट का युद्ध है ये आपका 30 जून अठारह को लखनऊ उत्तर प्रदेश के देखिए इस्माइलगंज के चिन्हट की प्रसिद्ध लड़ाई हुआ, माफ करना, इस्लामगंज के चिन्हट में हुआ था। ठीक है, इस लड़ाई में हेनरी लॉरेंस द्वारा ब्रिटिश बलों के मार्गदर्शन का विरोध किया गया था। तो हेनरी लॉरेंस इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाता। और अगर आपसे पूछे चिन्हट का युद्ध कब हुआ था, तो 30 जून अठारह को हुआ था, जिस समय अठारह की क्रांति हो रही थी, याद रखना। ठीक है, देखिए एक क्वेश्चन था, एकाहारी का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो एकाहारी की बात करें तो साथियों ये भारतनाट्यम नृत्य से संबंधित है। भारतनाट्यम जो कि साथियों भारत के तमिलनाडु राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। ठीक है, एक क्वेश्चन था, पांचवा संविधान संशोधन किस अनुच्छेद में हुआ या पांचवा संविधान संशोधन का संबंध किस अनुच्छेद से है? तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका अनुच्छेद तीन हो जाता। अनुच्छेद तीन इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाता। आर्टिकल्स के लिए मैं बता दूं, जो हमारा सेकंड वाला चैनल है Xmart Study 2.0, वहां पर मैं कल मैंने सारे आर्टिकल्स को एक ही वीडियो में कंप्लीट करा दिया है। एक से लेकर तीन सौ पंचानबे मूल अनुच्छेदों को एक ही वीडियो में अच्छे से सरल भाषा में समझा के आपको बताए हैं। उस क्लास को देख देख कर जाना पेपर देने। ठीक है, एक क्वेश्चन था, भारत ने हॉकी में ओलंपिक का पहला मेडल कब जीता था? भाई भारत ने टोटल 12 बार ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीता है। ठीक है, और पहली बार भी जो मेडल जीता था वो गोल्ड ही था। कब? तो 1928 में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका 1928 हो जाता। देखिए एक क्वेश्चन था, समर और विंटर ओलंपिक यानी जिसको हम बोलते हैं ग्रीष्मकालीन और शीतकालीन ओलंपिक में कितने वर्ष का समयांतराल होता है? तो वैसे जो ओलंपिक खेल होता है वो साथियों प्रत्येक चार वर्ष के अंतराल पर होता है। ठीक है, लेकिन समर और विंटर ओलंपिक जो होता है ये प्रत्येक दो साल के अंतराल पर होता है, टू इयर्स। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर दो साल हो जाता। अगर आपने चार वर्ष लगाया है तो यहाँ आपका गलत हो जाएगा, दो साल इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होता। एक क्वेश्चन था, समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो भाई इसीलिए बोलते हैं वो वाला वीडियो जो मैंने बताया 2.0 में देख लेना। देखो समानता का जो अधिकार है ये साथियों भारतीय संविधान के पांच अनुच्छेदों में दिया गया है, अनुच्छेद 14, 15, 16, 17 और 18। तो अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक में समानता का अधिकार वर्णित है। ठीक है, एक क्वेश्चन पूछा था, विश्व का दूसरा सबसे पुराना क्रिकेट क्लब कौन सा है? तो भाई इसका correct answer Calcutta cricket club होगा साथियों। ठीक है, देखिए ये जो कलकत्ता क्रिकेट क्लब है ना, ये भारत का सबसे पुराना क्रिकेट क्लब है और विश्व का दूसरा सबसे पुराना क्रिकेट क्लब है, याद रखना। तो यहाँ कलकत्ता क्रिकेट क्लब इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर होता। अब आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए अगर कोई भी थर्ड शिफ्ट में पेपर देकर आए हैं तो कि कलकत्ता ऑप्शन में था या नहीं।
आगे देखिए क्वेश्चन था, लोक रंग उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो भाई लोक रंग उत्सव की बात करें तो ये मध्य प्रदेश राज्य में मनाया जाता है, भोपाल में, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका मध्य प्रदेश हो जाता। साथियों, आप लोगों का पेपर, जिनका पेपर अभी नहीं हुआ है, आपका पेपर कब है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना। चैनल के अंदर मैंने आपको कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लासेस करवाए हैं, उनको देख कर जाना। आगे देखिए क्वेश्चन पूछा था, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट ये किसके द्वारा जारी की जाती है? तो भाई इंडिया जस्टिस रिपोर्ट की बात करें तो इसकी शुरुआत 2019 में होती है और इसको टाटा ट्रस्ट के द्वारा जारी किया जाता है। तो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका होगा टाटा ट्रस्ट, ठीक है। तो यहाँ करेक्ट आएगा टाटा ट्रस्ट। आगे एक क्वेश्चन था बित्सता महोत्सव, ठीक है, बित्सता महोत्सव या त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका जम्मू कश्मीर हो जाता, क्योंकि ये बित्सता महोत्सव या त्यौहार जो है ये जम्मू कश्मीर में ही मनाया जाता है। एक क्वेश्चन था, राष्ट्रीय गान का सम्मान किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो देखिए राष्ट्रीय गान का सम्मान करना ये किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो साथियों यहाँ आपका करेक्ट आंसर हो जाता अनुच्छेद इक्यावन का ए में, जो कि मौलिक कर्तव्य के अंतर्गत आता है। आगे आपसे एक क्वेश्चन ये पूछा था कि महमूद गजनवी का संबंध किस देश से था? तो भाई महमूद गजनवी जिन्होंने गुजरात के सोमनाथ मंदिर को भी लूटा था, ये कहाँ से थे, किस देश से? तो भाई देखो जाबुलिस्तान, जिसको वर्तमान में अफगानिस्तान के नाम से जानते हैं, अफगानिस्तान को पहले जाबुलिस्तान के नाम से जाना जाता था, याद रखना। आगे देखिए एक क्वेश्चन था, पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? तो पराबैंगनी किरणों की खोज की बात करें, देखिए ये क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट के क्वेश्चन हैं, ठीक है, आज के सेकंड शिफ्ट के। तो पराबैंगनी किरणों की खोज किसने की थी? तो जोहान विल्हेम रिटर ने पराबैंगनी किरणों की खोज की थी। अगर आपसे पेपर में पूछे पराबैंगनी किरणों को कब खोजा गया था, तो 1801 ईस्वी में। आगे देखिए एक क्वेश्चन था, पंखीड़ संगीत या इसको पंखीड़ा भी बोला जाता है, पंखीड़ा, पंखीड़ा संगीत जो है ये किस राज्य का लोकगीत है? तो भाई पंखीड़ा एक लोकगीत है साथियों, जो कि राजस्थान राज्य का लोकगीत है। तो देखो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका जो है <coughs> माफ करना, ये राजस्थान हो जाएगा, ठीक है। एक क्वेश्चन था, भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो देखिए भारतीय रेलवे बोर्ड की स्थापना जो है ना ये 1905 में हुई थी। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आपका साथियों 1905 हो जाता। आगे एक क्वेश्चन ये था कि बिरजू महाराज का संबंध किस नृत्य से है? तो देखिए बिरजू महाराज का संबंध जो है वो कथक नृत्य से है और लखनऊ घराने के अच्छा अच्छन महाराज या बिंदादीन घराने से संबंधित है ये। तो कथक इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर आपका हो जाता।
आगे एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा था कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? तो भाई ब्रह्म समाज की स्थापना साथियों राजा राम मोहन राय जी ने किया था। कब? तो भाई 1828 में। इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना भी की थी, याद रखना, आत्मीय सभा की स्थापना भी की थी कब? तो 1815 में। हो सकता है आने वाले शिफ्ट में आपसे पूछ ले, तो याद रखिएगा आत्मीय सभा की स्थापना भी राजा राम मोहन राय ने की थी 1815 में। एक क्वेश्चन था, मुंडारी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? अब देखिए साथियों, ये जो मुंडारी भाषा है ये जो आदिवासी जनजाति होती है, मुंडा जनजाति, उनके द्वारा बोली जाती है और ये भारत के कई राज्यों में बोला जाता है। जैसे कि देखो झारखंड सबसे अधिक फेमस है, तो अगर आपके ऑप्शन में झारखंड रहा होगा तो इसका आंसर आपको झारखंड आंख मूंद के कर देना था, ठीक है, क्योंकि सबसे अधिक फेमस ये झारखंड राज्य के छोटा नागपुर पठार में फेमस है, ठीक है। वैसे आपको पता होना चाहिए कि मुंडारी भाषा झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश के उत्तरी रंगपुर डिवीजन में मुंडा जनजातियों द्वारा बोली जाने वाली एक भाषा है। ओके, आगे देखिए, एक क्वेश्चन था राष्ट्रीय खेल 2023 में कौन सा राज्य तीसरे स्थान पर रहा था? तो भाई देखिए राष्ट्रीय खेल 2023 में साथियों तीसरे स्थान पर रहा था हरियाणा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हरियाणा हो जाता। आप बोलोगे कि पहले स्थान पर कौन था, तो पहले स्थान पर महाराष्ट्र था। आगे देखिए, एक क्वेश्चन था शिक्षा और संस्कृति भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो भाई शिक्षा और संस्कृति की बात करें तो ये कल ही मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया है साथियों 2.0 में कि देखिए अनुच्छेद 29 और 30 में जो है ना ये शिक्षा और संस्कृति के बारे में बताया गया है। तो इन दोनों में से कोई एक ऑप्शन आपको जरूर दिया होगा जो कि राइट आंसर हो जाता। आगे देखिए, भारत की फुटबॉल टीम पहली बार अंतर्राष्ट्रीय दौरे पर कब गई थी? तो इसका राइट आंसर आपका 1924 हो जाता, याद रखना, ठीक है। आगे देखिए क्वेश्चन था 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे कम गरीब राज्य है ना, सबसे कम, सबसे कम गरीब राज्य कौन सा है? तो गोवा और केरल में से जो भी आपको ऑप्शन दिया हुआ था वो राइट आंसर हो जाता साथियों। और 2011 के जनगणना के अनुसार अगर सबसे अधिक गरीब राज्य की बात करें तो वो आपका बिहार है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन जो है, देखिए ये फर्स्ट शिफ्ट का क्वेश्चन है साथियों आज का, जो कि पूछा ही गया था कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 30 का संबंध किससे है। तो देखिए भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 30 है इसमें अल्पसंख्यकों को शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन का अधिकार देता है, ठीक है। आगे एक क्वेश्चन था भवाई किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका राजस्थान हो जाता। अगर राजस्थान ऑप्शन में नहीं था तो आपका ऑप्शन जो है गुजरात दिया होगा, क्योंकि भवाई राजस्थान और गुजरात दोनों राज्य में किया जाने वाला नृत्य है। बात करें भवाई की तो देखिए पश्चिम नहीं राजस्थान में किया जाने वाला एक स्टंट नृत्य है। यह नृत्य अपनी चमत्कारिता के लिए प्रसिद्ध है। इस नृत्य में विभिन्न शारीरिक करतब दिखाने पर अधिक बल दिया जाता है।
एक क्वेश्चन था, दीन ए इलाही नामक धर्म की स्थापना किसने की थी? तो अकबर ने की थी। दीन ए इलाही इसका अर्थ होता है ईश्वर का धर्म और इसकी स्थापना पंद्रह में हुई थी मुगल शासक अकबर के द्वारा। एक क्वेश्चन था, तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान किस झील पर स्थित है? तो साथियों देखिए, तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान जो है इसका करेक्ट आंसर आपका लोकटक झील हो जाता। और वो राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है जो एशिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है या फिर विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है? तो याद रखना कैबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, जो कि मणिपुर राज्य के विष्णुपुर जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। एक क्वेश्चन था, महावीर जयंती कौन से वे तीर्थकर की जयंती पर मनाया जाता है? तो भाई महावीर जयंती जो है ना, ये जैन धर्म के जो चौबीसवें तीर्थकर थे महावीर स्वामी, इन्हीं के जन्मदिन पर मनाया जाता है। एक क्वेश्चन था 2011 की जनगणना के अनुसार मुंबई के बाद दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार मुंबई के बाद दूसरा सबसे अधिक जनसंख्या जो है वो साथियों दिल्ली का था। और दिल्ली का टोटल जनसंख्या की बात करें तो एक करोड़ तिरसठ लाख चौदह हज़ार आठ सौ अड़तीस था। और वहीं अगर हम बात करें मुंबई की तो करीब एक करोड़ अस्सी लाख आ, कुछ था, है ना, याद रखना। आगे देखिए, एक क्वेश्चन था 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम थी? तो देखिएगा 2011 के जनगणना के अनुसार किस राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर सबसे कम थी? तो नागालैंड की। इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट आंसर आपका नागालैंड हो जाता। और सबसे अधिक जनसंख्या वृद्धि दर की बात करें तो वो मेघालय राज्य का है। एक क्वेश्चन था, 10 डिग्री चैनल जो है, 10 डिग्री चैनल ये किसको किससे अलग करता है? तो भाई 10 डिग्री चैनल जो है ना साथियों, ये अंडमान को निकोबार से अलग करता है। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर जो है आपका अंडमान को निकोबार से हो जाता। आगे एक क्वेश्चन आर्य समाज से रिलेटेड था, इसका एग्जैक्ट क्वेश्चन नहीं मिल पाया था। देखिए आर्य समाज की स्थापना अगर पूछा था तो 1875 में हुआ था। कहाँ पर हुई थी? तो मुंबई में हुई थी। और किसने किया था? तो आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती थे। यही बात करें आत्मीय सभा की, तो मैंने आपको बताया अभी आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में राजा राम मोहन राय जी के द्वारा किया गया था। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय जी के द्वारा ही किया गया था। यहाँ पर अगर आपसे पूछे सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज की स्थापना कब हुई थी? तो 1873 में हुई थी, ज्योतिबा फुले ने की थी, याद रखना, ठीक है। तो साथियों ये क्वेश्चन थे आज के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट के। अब आज के चौथे शिफ्ट के क्वेश्चन आंसर अलग से आपको वीडियो मिल जाएगा, तो उसको भी देख लेना। बाकी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता दीजिए कि आपका पेपर कब है और किस शिफ्ट में बचा हुआ है। इस वीडियो को एक लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।